नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका मेरे चैनल Kusum ki rasoi पर। तो चलिए आज बनाना सीखते हैं एकदम street style pani puri. तो सबसे पहले पानी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार के अंदर बहुत सारा धनिया डाल दिया है। इसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे हरी मिर्च। आप जितना तीखा पसंद करते हैं आप उतनी हरी मिर्च डाल सकते हैं और साथ ही में एक इंच अदरक का टुकड़ा। इसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे आधी चमची नमक और फिर थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। इसको बढ़िया से पीस लेने के बाद इसके बाद हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल के अंदर और आप चाहें तो इसको छान भी सकते हैं, बट मैंने इसको ऐसे ही रहने दिया है। इसके बाद इसमें डाल दीजिए दो से तीन कप पानी और उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एंड वैसे दोस्तों आपके यहाँ पे pani puri को क्या कहा जाता है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो अब चलिए डालते हैं अपने पानी में सारे मसाले। तो सबसे पहले हम डालेंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक और उसी के साथ डाल देंगे आधी चमची काला नमक। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधी चमची जीरा पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला। इसमें ज़्यादा स्वाद बढ़ाने के लिए आप चाहे तो पानी पूरी मसाला भी डाल सकते हैं। और उसको खट्टा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे नींबू के पतले पतले स्लाइसेस करके। और साथ ही में आप इसमें खटास डालने के लिए इमली का पानी या फिर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। एंड वैसे दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। इन स्लाइसेस को कट कर लेने के बाद इसको हम डाल देंगे हमारे पानी के अंदर और साथ ही में थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल देंगे। और आखिर में आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक और तीखा डाल सकते हैं। और देखिए हमारा pani puri का पानी बनकर एकदम रेडी हो चुका है। और अगर आप इसको ठंडा करके सर्व करेंगे तो ये खाने में बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेगा। तो देखिए हमारा पानी तो बनकर रेडी हो गया है। तो अब चलिए बना लेते हैं हमारी pani puri का मतलब कि अंदर का मसाला है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं उबले हुए आलू। फिर इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और आधी चमची लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे आधी चमची जीरा पाउडर और साथ ही में थोड़ा सा काला नमक। आखिर में चाट मसाला डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एंड वैसे आप चाहे तो इस आलू के मसाले के अंदर उबले हुए चने भी डाल सकते हैं, वो भी इसको खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। एंड फिर इसको बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेने के बाद अब इसके अंदर हम डालने वाले हैं बारीक कटे हुए प्याज। एंड इसको भी हम अपने आलू के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और लीजिए हमारे आलू का मसाला बनकर रेडी हो चुका है। और देखिए एकदम मार्केट स्टाइल pani puri हमारे घर पर ही बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अपने बच्चों और परिवार वालों को ज़रूर खिलाइए, क्योंकि ये भी एकदम हेल्दी है और साथ ही में खाने में भी बहुत बढ़िया है। और अगर आपको सूजी की पूड़ियाँ बनाना सीखना है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं वीडियो आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.